नमस्कार, DNP India में आपका स्वागत। मैं आपके साथ राहुल चौधरी। आज बात नीतीश कुमार की। बिहार के सीएम नीतीश कुमार के एक बयान ने बिहार की राजनीति में सनसनी फैला दी है। इससे पहले दीनदयाल उपाध्याय की जयंती मनाकर भी नीतीश कुमार चर्चा का केंद्र बन गए थे। कई तरह के कयास लगने लगे थे। राजनीतिक जानकार भी नीतीश के इस बदले अंदाज को ठीक से समझ नहीं पा रहे हैं। कुछ इसी नीतीश कुमार की आरजेडी पर प्रेशर बनाने की पॉलिटिक्स मान रहे हैं, तो ज्यादातर इसे नीतीश के पिछले तरीके के रूप में देख रहे हैं। हालाँकि नीतीश के बीजेपी प्रेम पर उनके सलाहकार केसी त्यागी कहते हैं कि नीतीश के संबंध हर दल के नेताओं से अच्छे हैं। अशोक चौधरी का कहना है कि अच्छे संबंधों की वजह से ही नीतीश ने बीजेपी के पाँच नेताओं को अभी तक मंत्रियों के बंगले में रहने की इजाजत दी है। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का कहना है कि नीतीश में रिश्ते निभाने के अच्छे गुण हैं। अब सूत्रों के अनुसार नीतीश कुमार को महागठबंधन में कम से कम लोकसभा की 16 सीटें चाहिए। आरजेडी उनसे एक कदम आगे बढ़कर 20 सीटों की डिमांड कर रही है। दोनों की अपनी अपनी दलीलें हैं। आरजेडी का कहना है कि पिछले लोकसभा चुनाव में 19 सीटों पर उसके उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहे थे, इसलिए बदले राजनीतिक हालात में वो उन सीटों पर अपना झंडा गाड़ सकती है। इसलिए आरजेडी अपने लिए 20 सीटों की मांग कर रही है। नीतीश कुमार को यह भय है कि आरजेडी उन्हें 16 सीटें देने को तैयार नहीं होगी। उनका भय इसलिए भी है क्योंकि सीटों के बंटवारे में कांग्रेस और वाम दलों का क्या होगा, जब कांग्रेस को कम से कम 10 और वाम दलों में अकेले सीपीआई एमएल को 5 सीटें चाहिए। सीपीआई की भी बिहार में पुख्ता जमीन रही है, इसलिए उसे भी सीटें चाहिए होंगी। बिहार में लोकसभा की कुल 40 सीटें हैं। अगर सबकी डिमांड पूरी की जाए तो 50 सीटों की जरूरत पड़ेगी। यही वजह है कि नीतीश कुमार तरह-तरह के नाटक कर रहे हैं। आपको बता दें कि नीतीश कुमार पहली बार किसी गठबंधन में नहीं है, बल्कि शुरुआत से अब तक उनकी राजनीति गठबंधन की ही रही है। बीजेपी के साथ उन्होंने लंबी पारी खेली है, तो महागठबंधन के साथ भी उनकी यह दूसरी पारी है। बीजेपी के साथ रहते हुए नीतीश ने पिछली बार उसके बराबर ही लोकसभा की सीटें जीती थी। नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू को साल 2014 के लोकसभा चुनाव में सिर्फ 2 सीटें मिली थीं, जबकि 2019 में बीजेपी के बराबर 17 सीटें लेकर जेडीयू ने 16 पर जीत दर्ज करी थी। आरजेडी इस बार नीतीश का 2019 वाला ही फॉर्मूला अपनाना चाहती है। नीतीश ने तब बीजेपी को साफ कह दिया था कि 2014 में भले ही उसके 2 सांसद ही जीते थे, लेकिन विधानसभा में उसके सदस्य बीजेपी के मुकाबले तकरीबन दोगुने थे।
आरजेडी का भी इस बार यही तर्क है। आरजेडी का कहना है कि असेंबली में उसके विधायक जेडीयू से दोगुने हैं, इसलिए वो बराबर सीटों पर लड़ेंगे। नीतीश भी इस बात को समझते हैं कि आरजेडी के तर्क को खारिज नहीं किया जा सकता, लेकिन बिखरते जा रहे अपने नेताओं की मंशा भी नीतीश बेहतर समझ रहे हैं। वे सिटिंग सांसदों का टिकट काटकर अब और खतरा मोल नहीं लेना चाहते। नीतीश के सामने महागठबंधन के अलावा दूसरा रास्ता भी है, वो अपने पुराने पार्टनर बीजेपी के साथ एनडीए का हिस्सा बन जाएं। लेकिन भैया, यहां सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या बीजेपी नीतीश को पिछली बार जितनी तरजीह दे पाएगी? अपने इसी दूसरे रास्ते के लिए नीतीश के बोल और अंदाज में बदलाव दिखा है। वे कभी वो पीएम के साथ फोटो खिंचवाते हैं तो कभी दीनदयाल उपाध्याय की जयंती मनाते हैं। बीजेपी नेताओं के साथ अपने संबंधों की दुहाई भी देते हैं। हालांकि नीतीश दूसरे रास्ते पर जाने के लिए पहले रास्ते की मंजिल का इंतजार करेंगे। वे देखना चाहेंगे कि आरजेडी उनकी पार्टी का कितने सीटों पर समर्थन करती है। अगर सिटिंग सांसदों में कटौती की स्थिति आई तो नीतीश झटके में अपनी राह बदल सकते हैं। तो यह राजनीति है भाई, यहां सब कुछ जायज है। वैसे भी ये नीतीश कुमार हैं, बाकी आप खुद समझदार हैं। तो खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहिए DNP INDIA. नमस्कार।